आज मैं बिहार की आपके साथ ऐसे दिवाली की मिठाई की recipe शेयर करने वाली हूँ जो हर घर में बनता है और लोग महीनों तक खाते हैं। आज मैं आपके साथ shakarpara और गुड़पाला की recipe शेयर करने वाली हूँ। shakarpara तो आपने बहुत जगह देखा होगा ना कि चीनी और आटे को एक साथ मिक्स करके बनाते हैं, लेकिन बिहार के साइड ना इस तरह से shakarpara बनाते हैं और गुड़पाला बनाते हैं। दिवाली के टाइम में तो ये बहुत ज़्यादा मैंडेटरी है कि ये ज़रूर ही बनते हैं। आप मेरी बातों से रिलेट कर पाओगे कि नहीं, लेकिन हमारी तरफ दिवाली में छोटी छोटी कन्याएं ना घरौंदा भरती है और उस घरौंदा में ये ये shakarpara गुड़पाला से भराए जाते हैं। तो हमारी तरफ तो दिवाली में बहुत ज़रूरी है कि shakarpara या गुड़पाला बनते हैं। तो यहाँ पे चलो हम लोग बनाते हैं। तो इसके लिए मैंने यहाँ तीन कप गेहूं का आटा लिया है, एक छोटी चम्मच यहाँ मैंने बेकिंग सोडा लिया, एक छोटी चम्मच यहाँ मैंने नमक लिया। सब चीज़ को हम लोग अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे और उसके बाद फिर यहाँ पे मैंने एक चौथाई कप घी ऐड किया। अगर आपके पास घी अवेलेबल नहीं हो तो आप यहाँ इसे रिफाइन ऑयल से भी बना सकते हो। सब चीज़ को अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे और उसके बाद फिर इसका एकदम परफेक्ट मिक्सचर बना के रेडी कर लेंगे। आपको इसे तब तक मिक्स करना है जब तक इस तरह से ना हाथों से लड्डू ना बनने लगे। आप देखो इस तरह से मैं हाथों से लड्डू बना रही हूँ तो बहुत ज़्यादा ईजिली बन भी जा रहा है और टूट भी जा रहा है। इसका मतलब मिक्सचर एकदम परफेक्ट रेडी है। थोड़ा थोड़ा इसमें ग्रेजुअली पानी ऐड करते जाएंगे। इसकी डो की कंसिस्टेंसी जिस तरह से हम लोग कचौरी या फिर पूरी बनाने के लिए आटा का डो लगाते हैं ना, बहुत ज़्यादा हार्ड भी नहीं करते हैं, बहुत ज़्यादा सॉफ्ट भी नहीं करते हैं, एकदम मीडियम रखते हैं ना, बिल्कुल उसी तरह इसका डो हम लोग को लगा के रेडी कर लेना है। एकदम थोड़ा थोड़ा इसमें ग्रेजुअली पानी ऐड करते जाना है और एकदम परफेक्ट डो को बना के रेडी कर लेंगे। तो ये देखो मेरा डो ऑलमोस्ट रेडी है। थोड़ा सा देखो लेयर आपको दिख रहा होगा, अभी भी आटा में थोड़े से क्रैक्स दिख रहे होंगे। इसका मतलब है कि डो एकदम परफेक्ट रेडी है shakarpara के लिए और हमारे गुड़ पाला के लिए। तो एकदम प्रॉपर अच्छी तरीके से ये आटा मैंने लगा लिया है। तो एकदम आटा की कंसिस्टेंसी बहुत यहाँ मैटर करती है और बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगी। अगर आटे की कंसिस्टेंसी अगर आप बहुत ज़्यादा सॉफ्ट या बहुत ज़्यादा हार्ड कर दोगे ना तो फिर आपकी जो shakarpara गुड़पाला है ना वो ख़राब हो सकती है। तो इसलिए मैंने इसका डो एकदम परफेक्ट रखा है। इसका डो एकदम पूरी या फिर कचौरी के लिए जैसा हम लोग डो बनाते हैं, बहुत ज़्यादा हार्ड नहीं, बहुत ज़्यादा सॉफ्ट नहीं, एकदम सेम आपको वैसे ही बनानी है। मैंने आपके साथ बार बार रिपीट किया, आप इस चीज़ का ज़रूर ध्यान रखना जब आप इसे बनाओगे तो। वीडियो को ना बिना स्किप किए हुए देखना और एकदम परफेक्टली आपका बन के रेडी हो जाएगा। आप ये करते हो कि अगर थोड़ा सा देखे उसके बाद फिर चलो अब तो मुझे आता है बन जाएगा ना, तो फिर प्रॉब्लम होता है। इस तरह आप शुरू से लेकर लास्ट तक वीडियो को अच्छी तरीके से देखना, एक बार में आपका एकदम परफेक्ट बन के रेडी हो जाएगा। अब उसके बाद फिर मैंने इसे बेल लिया और साइड साइड से ना इसका कट निकाल लेंगे, मतलब इसे एक स्क्वायर की शेप में ले आएंगे। तो मैंने साइड साइड से ना नाइफ़ की हेल्प से मैंने कट लिया, जो भी एक्स्ट्रा है ना उसके कट को मैंने निकाल लिया है। तो आप इस तरह से ट्राई करना, बहुत ज़्यादा ईजिली बन जाता है, कोई ज़्यादा मेहनत नहीं लगता। आप एक बार बना के इसे रख दो दिवाली से पहले और उसके बाद फिर दिवाली में इसे खाओ। देख सकते हो मैंने एकदम इसे स्क्वायर शेप में अच्छी तरीके से कर लिया। अब उसके बाद फिर मैं एक नाइफ़ की हेल्प से ना इसे एकदम स्क्वायर शेप में ही ना कट लगा लूँगी। आप चाहो तो अपने कोई भी मन पसंदीदा शेप में ना इसे कट लगा के रख सकते हो।
बहुत ज़्यादा ईज़िली मैंने बताया, आप ज़रूर इसे ट्राई करना। आपने ये आटे और चीनी को मिक्स करके तो बहुत बार shakarpara बनाया होगा, एक बार ये बिहारी स्टाइल shakarpara बना के देखना, आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगा और आपके घर में भी सबको बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। और दिवाली में जो आपके घर में मेहमान आएंगे ना, उन्हें भी बहुत ज़्यादा डिफरेंट और बहुत ज़्यादा यूनिक लगेगा। तो ये देखो मैंने इसे अच्छी तरीके से कट कर लिया है और अभी भी देखो आपके पास ऐसा हल्का हल्का आपको लेयर दिख रहा होगा। यहाँ पे मैंने तेल को गर्म कर लिया है। तो यहाँ पे मैंने तेल को बहुत ज़्यादा भी गर्म नहीं किया, मतलब हल्का मीडियम रखा है। और इस तरह आपके पास जो कोई करछी होगी ना तो उसी से आप डालना, एक साथ डालोगे ना तो तेल के चटाके लग सकते हैं ऊपर आके, तो इसे एकदम सावधानी से बनाना और इसे अच्छी तरीके से तल लेना। यहाँ पे मैंने फ्लेम को मीडियम रखा है और इसे आपको अच्छी तरीके से एकदम तल लेना है। बहुत ज़्यादा हाई करके आप इसे अगर तलोगे ना तो ये अंदर तक फिर पकेगा नहीं, फिर अंदर से ये कच्चा कच्चा लगेगा। तो इसे एकदम मीडियम फ्लेम में थोड़ा पेशेंस रख के इसे आपको फ्लिप करते हुए बढ़िया से पलट पलट के आपको एकदम तल लेना है। आपको इसे तब तक इसे फ्राई कर लेना है जब तक इसका जो कलर है ना गोल्डन ब्राउन ना होने लगे। आपको खुद पता चलेगा कि एकदम ये गोल्डन ब्राउन परफेक्टली हो चुका है। तो ये देखो एकदम गोल्डन ब्राउन हो गया है। अब इसका आप साउंड देखना कितना ज़्यादा क्रिस्पी बना है। अब उसके बाद फिर इसमें जो मेन चीज़ है वो है शक्कर को इसमें अच्छी तरीके से स्टिक करना और इसमें एकदम लपेट देना। अब वो हम लोग इसमें बनाएंगे। इसी तरह मैंने सारे shakarpara को ना एकदम अच्छी तरीके से फ्राई कर लिया। इसे मैंने तब तक फ्राई किया जब तक एकदम इसकी कलर की कंसिस्टेंसी गोल्डन ब्राउन ना हो जाए। तो ये देखो एकदम प्रॉपर गोल्डन ब्राउन हो गया और ये बिल्कुल रेडी है। तो अब चलो हम लोग इसे चेक करते हैं कि एकदम अच्छी तरीके से पका है कि नहीं। तो ये देखो मैंने इसे एकदम तोड़ा तो एकदम ये दिख रहा है ना आपको, एकदम अंदर तक अच्छी तरीके से पक चुकी है। अब हाफ का मैं यहाँ पे आपको गुड़ का पाला बना के दिखाऊंगी और हाफ का यहाँ पे मैं आपको शक्कर का पाला बना के दिखाऊंगी। तो आपको जो पसंद हो आप वो बना सकते हो और इसे इंजॉय कर सकते हो। तो चलो अब सबसे पहले shakarpara बनाते हैं। तो उसके लिए मैंने यहाँ पे एक कप एकदम भर के चीनी लिया है। तो अगर कटोरी से बताऊँ तो एक कटोरी चीनी लिया है। अब उसके बाद फिर यहाँ पे मैंने हाफ कप इसमें पानी ऐड किया। इसे अच्छी तरीके से एकदम मेल्ट कर लेंगे। आपको इसे तब तक मेल्ट करना है चीनी को जब तक इसमें से ना तार ना निकल बनने लगे, मतलब प्रॉपर तार बनने लगेगा ना तब तक आपको इसे अच्छी तरीके से मेल्ट करना है और इसे अच्छी तरीके से ना थिक करना है चीनी को। तो इस तरह से मैंने यहाँ पे फ्लेम को मीडियम रखा और इसे कंटिन्यूसली चलाते गई। तो ये देखो इस तरह से आप स्पैचुला पे देख रहे होगे तो यहाँ पे ऐसे तार बन रहा है, तो ये एकदम परफेक्ट रेडी है। अब उसके बाद फिर जो हमने बना के रखा था ना shakarpara, उसमें हम लोग इसे अच्छी तरीके से एकदम प्रॉपर कोट कर देंगे। आप इसे कंटिन्यूसली चलाते जाओगे ना तो बिना कोई मेहनत किए अच्छी तरीके से कोट हो जाएगा। और यहाँ पे मैंने फ्लेम को ऑफ कर दिया था। तो ये देखो एकदम परफेक्टली हमारा shakarpara बन के रेडी है। ऊपर से मैंने थोड़ा सा सौंफ डाला जिससे जो टेस्ट है ना और ज़्यादा बहुत ज़्यादा इन्हेंस हो जाता है और बहुत ज़्यादा बढ़िया लगता है खाने में। तो हमारा जो ये shakarpara है वो बिल्कुल रेडी। अब चलो हम लोग यहाँ पे गुड़ पाला बनाते हैं। तो उसके लिए मैंने उसी पैन में एक कप यहाँ पे मैंने गुड़ लिया है और उसके बाद फिर यहाँ पे मैंने एक चौथाई कप के अप्रॉक्स यहाँ पे मैंने पानी ऐड किया है।
सब चीज़ को अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। यहाँ पे मैंने फ्लेम को मीडियम ही रखा है और इसे कंटिन्यूसली चलाते जाएंगे। इसे आपको तब तक चलाना है जब तक गुड़ जो है ना एकदम थिक ना हो जाए और इससे भी प्रॉपर जिस तरह से चीनी की चाशनी से तार बन रही थी वो उसी तरह से गुड़ के भी ये चाशनी से एकदम प्रॉपर तार बनने लगेगी। तो मैं आपको दिखाती हूँ कि किस तरह से कंसिस्टेंसी होनी चाहिए। तो यहाँ पे आप बोल में ना ऐसे पानी डाल के देख लेना, अगर इस तरह से एकदम बोल बन जा रही है, एकदम जली की फॉर्म में हो जा रही है, तो इसका मतलब एकदम परफेक्ट ये रेडी है। अब उसके बाद फिर हम लोग इसमें अब shakarpara को ऐड करेंगे और ये देखो इसे अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे। उसके ऊपर से मैंने थोड़ा सा यहाँ पे सौंफ ऐड किया और एक चम्मच यहाँ पे मैंने गेहूं का आटा ऐड किया, जिससे क्या होगा ना एकदम जो परफेक्टली ये ना अलग-अलग हो जाएंगे। मतलब गुड़ का जो पाला होता है ना वो क्या होता है ना एक दूसरे में स्टिक हो जाता है, तो वो प्रॉब्लम हो जाता है। वो इसलिए होता है क्योंकि यहाँ पे हम लोग यहाँ आटा नहीं बहुत लोग ऐड करते हैं। तो आप इसमें एक टेबल स्पून अगर आटा ऐड कर दोगे ना तो ये ठंडा हो जाएगा, तो आप परफेक्टली अपने ही आप ना एक दूसरे से अच्छी तरीके से छुट जाएगा, मतलब एक दूसरे में स्टिक नहीं होगा, एकदम अलग-अलग हो जाएगा। इन केस अगर आप बनाते हो और आपका ऐसा प्रॉब्लम होता है कि अरे ये ठंडा होने के बाद छूट नहीं रहा ना, तो आप हल्का सा ना फ्लेम को फिर से ऑन करके थोड़ा सा गर्म कर लेना और ये प्रॉपर बिल्कुल फ्रेश हो जाएगा। तो ये देखो ठंडा होने के बाद ये एकदम प्रॉपर फ्रेश हो गया। तो कम से कम इसे मैंने पंद्रह से बीस मिनट के लिए फ्रेश होने के लिए रखा था, मतलब ठंडा होने के लिए बनने के बाद। तो ये देखो एकदम परफेक्टली बन के रेडी है। तो ये देखो हमारा जो shakarpara वो भी रेडी है और हमारा गुड़ पाला भी रेडी है। तो अब वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, प्लीज़ सब्सक्राइब करना और अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है तो कमेंट।